नवस्कार दोस्तों आपदेखाएं स्पोर्ट्स सार आपके साथ मैं हूँ अपोर मिश्डा विराटगोली दरनमर्शीन विराटगोली यह जब भी मैदान पर उतरते हैं कुछ ना कुछ नया कीर्तिमान बना ही देते हैं कोई नया इतिहास रज़ देते हैं क्योंकि इतने बड़े बल्ले बाज हैं कि रिकॉर्ड्स इनके पीछे पीछे घूमते हैं और ये उनके आगे चलते हैं ऐसा ही एक रिकॉर्ड विराठ कोली के सामने मौजूद है जिससे 14 रन बनाते ही विराठ कोली तोड़ सकते हैं और बड़े एतिहासिक कप्तानों की सूची में अपना नाम दर्ज करवा सकते हैं विराठ कोली ये record जो है सिर्फ 14 run बनाते ही वो England के खलाफ ये record बना सकते हैं और ये record दरसल है बतौर test कप्तान सबसे ज्यादा run बनाने का record उसकी list में अपना नाम कोहली जो है शामिल कर सकते हैं और एक पाइदान उसमें उपर जा सकते हैं जिहांत रसल विराट कोहली का अभी बतौर test कप्तान जो run है वो है 5220 यानि की 5220 और अभी वो test में कप्तान के तौर पर सबसे ज्यादा run बनाने के मामले में पाँचवे नमबर पर है लेकिन जैसे ही वो चौधा run बना लेंगे वो इस लिस्ट में चौथे नमबर पर आ जाएंगे और वो बड़े वेस्ट इंडीर्स के दिगच खिलाडी रहे क्लाइव लॉइड को पीछे छोड़ देंगे जी हां इस पूरे मामले में वो चौथे नमबर पर आ जाएंगे और उनसे आगे कौन-कौन है यह मैं आपको बता देता हूँ में तेस्ट क्रिकेट में बतार कफान सबसे ज्यादा रन बनाने के मामले में नमबर एक पर हैं हो साथ आफ्रीका के पूर्वेव टेस्ट कफान ग्रीम स्मित इसमित ने 8,669 वन बनाए हैं बतौर टेस्ट कप्तान दूसरे नमबर पर है उनके बाद है ग्रेट एलन बॉर्डर ऑस्टेलिया के पूर्व कप्तान उन्होंने बनाए है 6,623 रन यानि कि लगभग 2,200 रनों का अंतर है उनके और ग्रीम स्मित के बीच में उसके बाद तीसे नमबर पर आते हैं रिकी पॉ क्योंकि रिकी पॉंटिंग अब तो इस रिकॉर्ड को तोर सकते नहीं तो वो तीसे नमबर पर ही रहेंगे उसके बाद चौथे नमबर पर है अभी क्लाइव लॉइड जिनके 5,233 है तो चौधरन बनाते ही 5,234 हो जाएंगे विराद कोली के बताओ टेस्ट कप्तान तो फ पॉर्थे नमबर पर पहुंच आएंगे फिर उनकी कोशिश यह रहेगी कि जल्दी से रिकी पॉंटिंग और साते साथ फिर एलन बॉर्डर को वो पीछे छोड़े और फिर जो नमबर वहने इस लिस्त में ग्रेम स्मिथ उसका रिकॉर्ड तोड़े क्या सोचते हैं आप र